कहानी के शुरुवात में हमें कांदाक राज दिखाया जाता है जहांके राजा का नाम था एक्टोन वो काली शक्तियों को हासल करना चाहता था जो उसे अमर बना दे इतना ताकतवर बना दे कि उसे कोई हरा ना पाए और ना ही कोई मार पाए इसके लिए उसे एक ताज बनाना था जो कि एक खास किस्म की धातू से बनता है उस धातू का नाम है एत्रियम जो सिर्फ और सिर्फ कांदाक में पाया जाता था इसलिए राजा एक्टोन अपनी प्रजा को गुलाम बनाकर उनसे खुदाई करवाता है एक दिन खुदाई करते वक्त किसी को वो एक्ट्रियम मिल जाता है और वो इसे छपाने की कोशिश करता है पर उसके आसपास के लोगों ने उसे देख लिया था और वो आपस में ही लड़ने लगते हैं तब एक लड़का वहां आकर उन्हें रोकता और समझाता है कि हमें आपस में नहीं लड़ना चाहिए और इस एक्रियम के बतले आजादी और इनाम लेना चाहिए जब वो लोग सिपाही के पास जाकर एक्रियम के बतले इनाम मांगते हैं तो वो सिपाही इनाम के तोर पर उसे मौत देता है यह सब देखकर उस लड़के को गुस्सा आ जाता है और वो राजा के कि हमें उस जालिम राजा के आगे जुकना नहीं चाहिए अगर हम सब मिलकर एक हो जाए तो वो जालिम राजा हमारा कुछ नहीं बिगार सकता वहीं दूसरी तरफ जालिम राजा जिसे एट्रियम मिल चुका होता है जब उसे उस लड़के के बारे में पता चलता है कि वो को के लिए बलिदान की भावना रखने वाले इस लड़के को जादूगरों का एक ग्रूप बचा लेता है वो उस लड़के को असी में शक्तिया देते हैं जिससे वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो जाता है और वो लड़का बन कर आता है उस जालिम राजा की मौत का पैगाम पर डैथ एदम की पावर इतनी ज्यादा थी कि वो उसे कंट्रोल नहीं कर पाता है और इन दोनों की लड़ाई में राजा एक्टोन के साथ साथ पूरा कांदाक राज तबाह हो जाता है अब कहानी यहां से आगे बढ़ती है 5000 साल इन 5000 सालों में डैथ एड़का कां बाहर से आए लोगों ने कांदाक पर अपना कब्ज़ जमा लिया था दरसर यह उस शहर में वही ताज की तलाश कर रहे थे जो उस जालिम ने बनाया था वह खुद तो मर गया लेकिन उसका ताज आज भी इसी शहर में कहीं छुपा हुआ है इसकी बाद हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम एर्व इसकार में होती है जिससे पत़ चलता है कि कार्म नहीं बल्कि चार लोग कि ना इकर्की कोलोग के plane सोगे जिसकि हिस्ट्री नॉलच बहुत अच्छी है और वो भी इसी टाज को ढूँड रही होती है ताकि वह उस कर सके इसलिए वो उन लोगों के साथ एक केव में जाती है जहां काफी कोशिशों के बाद एड्रियाना को वो ताज मिल जाता है और वो लोग बहुत खुश होते हैं यहां हमें पता चलता है कि इसका एक साथी इसमाइल उस गैंग से मिला होता है जिसने इस शहर पर ताज को पारने के लिए कबज़ा किया होता है और इतना ही नहीं इसमाइल ही उस गैंग का लीडर है इसका मतलब सब कुछ करदरा इसी का है स्माइल की गैंग के मेंबर इनके एक साथी को मार देते हैं और एड्रियाना से ताथ चीन लेते हैं वो उसे मारने से पहले उसकी लास्ट विश्पूछते हैं तो एड्रियाना पत्थर पर लिखी लिपी पढ़ने लगती है जिस पर शज्जाम नाम के सुर्मे का जिक्र था और वो जैसे ही ये शब्द बोलती है शज्जाम तो 5000 सालों से सोया वो सुर्मा देथ एडम जाग जाता है और आते ही सब को राख कर देत है बड़ी ही पे रहमें से वो सबको उठा उठा कर पटक रहा था उस पर हवाई हमला भी होता है लेकिन उसकी स्पीड स्टेंथ के आगे कोई नहीं टिकता उस पर बरसने वाली गोलियां तो मानो जैसे उसके लिए फूलों की वरसात थी उस पर किसी भी हमले का कोई असर न साथ ले जाती है II कऊसे ली जाती जिसे उसने सही समय पर बैटल प्ले से उठा लिया था बताता है कि इस चहर को तुम्हारे जैसे ही आज पहले ये शहर मेरा था अब सब कुछ बदल गया है, समय बदल गया है अब ना ही यह शहर मेरा है और ना ही यहाँ की प्राब्लम्स और वो वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम एक फीमेल लीडर को देखते हैं जिसका काम सुपर पावर रखने वाले लोगों को अपने कंट्रोल में रखना होता है जिससे आम लोगों को कोई परिशानी ना हो वो यहाँ पर एक सुपर हीरो हॉक मैन से बात करती है वो उसे बताती है कि डैथ हैडम वापस आ गया है और उसे रोकर ना गया या उसे गुस्सा आ गया तो वो फिर से वैसी ही तवाही मचा सकता है जैसा कि उसने 5000 साल पहले किया था हौक मैन भी उसकी बात से एगरी होता है और उसे बताता है कि मेरी टीम में तीन लोग है जिसमें शामिल थी साइकलोप्स जिसके पास में तूफान की पावर थी एटम समेशर जो खुद के साइस को बड़ा या घटा सकता है और डॉक्टर फेट जो की इंटर डायमेंशनल ट् देख सकते थे दूसरी तरफ हम उस गैंग के लोगों को देखते हैं जिन्होंने इस शहर पर कबजा किया था और वह एड्रियाना के पीछे पड़े होते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि ताज इसी के पास है तभी डैथ एडम वहां आकर उसे बचा लेता है और उस गैंग का बैंड वजाने लगता है हाउकमें वहां अपनी टीम लेकर आजाता है अब एक करफ गैंग के लोग तो दूसी तरफ हाउकमें की टीम डैथ एडम अकेला ही इन सब का सामना करता है होकमें की टीम भी समझ जाती है कि इसे हराण हमारे वजमें नहीं है ये अकेला ही हम सब पर भारी है तब ही डैध एडम इन पर महरवान होता है और यहां से चला जाता है डॉक्टर फेट को महसूज हो जाता है कि वो तर्ज एड्रियाना के पास है और वो उससे बात करता है उससे मदद है तो वो लोग उसे बताते हैं कि जिसे वो हीरो समझ रही है उसने 5000 साल पहले इस शहर को अपने गुस्से की वज़ा से बरबाद कर दिया था ऐसा दुबारा ना हो इसलिए वो चाहते हैं कि एड्रियाना उनकी मदद करे उनकी ये बात सुनकर एड्रियाना माल जाती है इसमाइल ने इसकी बेटे को किड्नैप कर लिया है इसलिए वो जस्टिस फैमली और डैथ एडम से मदद मांगती है और ये लोग राजी होकर साथ काम करने को तयार हो जाते हैं इसके बाद ये लोग जब इसमाइल के सामने होते हैं तो वो एड्रियाना के बेटे को गन करते हैं तो बनने होगे इसलिए लरगे की जन बचाने के लिए एडम एड्रियाना को उसे ताज दमा इसमाइल के वहहती होता है जिसमें मार जाता है इस बड़ी तबाही के बाद Hawkman Adam के पास जाता है और उसे पूछता है तुम क्यों लोगों की जान लेते हो तुम हीरो हो या विलन इसकी बाद Death Adam अपनी बैक स्टोरी बताता है कि आज से 5000 साल पहले जब हम सभी राजा एक्टोन के गुलाम थे तब मेरा बेटा हृत अपने लो बेहिसाब शक्तियां याने की Death Adam की शक्तियां दी थी राजा मेरे बेटे को हरा न सका तो उसने दूसरा रास्ता अपनाया उसने मेरी बीवी को मार दिया मुझे अदमरा कर दिया जब मेरा बेटा मेरे पास आया और उसने मुझे अदमरी हालत में देखा तो उसने अपनी सा प्रणिकों ने चाला कई से उसे मार दिया अपने सामने उसे मरता देख मुझे इतना गुस्ता आया कि मैंने राजा के साथ पूरे राज्जी को खतम कर दिया देख हैडम बताता है कि मेरी वजह से पहले भी काफी तबाही हो चुकी है मैं नहीं चाहता कि ये सब दुबारा हो इसलिए मैं खुद को सरेंडर करता हूँ फिर वो शर्जाम बोलकर नॉर्मल फॉर्म में आ जाता है और वो होक्मेन को बताता है कि तुम्हें कुछ ऐसा इंत जेल में बंद करता है जो पूरी तरह से पानी में डूबी होती है और इसके मूं में ये डिवाइस लगा दिया चाता है जिससे ये कुछ बोलना सके दूसरी तरफ हम इसमाइल को देखते हैं जो ताज के साथ मर गया था उसका शरीर फिर से जिन्दा हो रहा था क्योंकि उस साज में लिखा था कि म्रत्यों ही अगला जीवन है उसकी मौत ने उसे शैतानों के पास पहुचा दिया जहां सभी शैतानों ने उसे सेवेग बना दिया उसे उस राजा एक टॉन का तक्त चाहिया था क्योंकि वो ही बचा हुआ आखरी वंशस था काली दुनिया का द्वार खोलना ही उसका मकसद था डॉक्टर फेट अपनी टीम के साथ सेवेग को रोकने बहां जाता है लेकिन वो अच्छी तरह से जानता था कि सेवेग को रोकना उनकी बच में नहीं है लेकिन इन्हें आम लोगों को तो बचाना है इसलिए डॉक्टर फेट एक पावर फील्ड क करता है और उसे मदद मांगता है लेकिन इस वक तक सेवेग ने काली दुनिया के कुछ दौर खोल दिये थे सेवेग की सेना कांदाग में तबाही मचा रही थी तभी एडम वहां आ जाता है और वो सेवेग के साथ फाइट करने लगता है वैसे तो यह अकेला ही काफी था प लेता है और इस तरह से वो ताज हमेशा के लिए तबाह हो जाता है इसके साथ ही शहर सुकून में आ जाता है और डैथ एडम को अपना मसीहा मान लेता है डैथ एडम एडियाना के बेटे से बात करता है वो उसे बताता है तुम्हें एक नए नाम की जरुत है तो डैथ एड एक बड़ाया था वह ब्लैक एडम से कहती है तुम्हें इस शहर का हीरो बनकर रहना है तो रहो मुझे कोई प्राव्ब्लम नहीं है लेकिन तुमने इस शहर में काफी तबाही मचाई है इसलिए मैं तुम्हें order देती हूँ कि तुम इस शहर से कहीं बाहर नहीं जाओगे तुम्हें जो करना है इस शहर में रहकर करो यहां के लोगों की देखबाल करो लेकिन यहां से बाहर मत जाना तो Black Adam कहता है मुझे कोई order नहीं दे सकता और नहीं इस दुनिया में कोई ऐसा है जो मुझे रोक सके मेरा जो मन करेगा मैं वो करूँगा तो वो बोलती है हाँ शायद तुम्हें इस दुनिया का कोई भी सुपर हीरो ना रोक पाए पर मैं किसी ऐसी को जानती हूँ जो इस दुनिया से नही चाहिए और ब्लैक एडम की हसी के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है